काफ़ी सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि भाई pubg mobile KR version को कैसे download करना है। इवन मेरे दोस्तों ने भी मुझसे पूछा था कि भाई कहाँ से download करना है और क्या इसमें हमें वीपीएन कनेक्ट करके खेलना होगा। तो इन सारे सवालों के जवाब आज को इस video में बताने वाला हूँ। साथ ही ये भी बताऊँगा क्यों ग्लोबल वर्जन से KR version को download करना बेटर रहेगा। तो बने रहिए इस video में, मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जो कि फ्री है, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि फ्यूचर में आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है क्योंकि ऑब्वियसली प्ले स्टोर में तो मिलेगा नहीं। इसके बाद आपको सर्च करना है pubg mobile K R dot A P K और सर्च पे क्लिक कर देना है। जो फर्स्ट लिंक आएगा pubg mobile K R A P K pure, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद download एक्स ए पी के इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये ऑटोमेटिक आपका download होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपके पास ओके करने को आए तो उसे ओके कर देना है, सिंपली download पे क्लिक कर देना है। 1.4 जी बी का ये फाइल है, यहाँ से आप देख सकते हैं हमारा download स्टार्ट हो गया है। तो मैं इसे कट कर देता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने download करके रख लिया है। तो यहीं पे वीडियो ख़त्म नहीं होता है, इसके आगे बहुत स्टेप है जो आपको करना है, नहीं तो आपका ये एप्लीकेशन इंस्टॉल ही नहीं होगा और बाद में आप मुझे कमेंट करेंगे कि फेक वीडियो बना रहा है। download होने के बाद आपको एक एप्लीकेशन चाहिए, फाइल्स, जो कि गूगल का एप्लीकेशन है। आप लोगों को पता ही होगा इसके बारे में, अगर नहीं पता है तो प्ले स्टोर से इसको download कर लेना है। प्ले स्टोर में जाके जैसे सर्च करेंगे फाइल्स बाय गूगल तो आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इंटरनल स्टोरेज में जाना है और जहाँ पे आपने उसको download किया है उस फोल्डर में जाना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं pubg mobile V one point one point four A P K pure. अब ये जो फाइल download हुआ है ये हमारा एक्स ए पी के में download हुआ है। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन नहीं होगा, फाइल फॉर्मेट not supported बताएगा। तो इसको हमें जिप करना है। जिप करने के लिए क्या करना होगा, आपको इस फाइल के एक्सटेंशन नाम को चेंज कर देना होगा। कैसे देखते हैं। इसके लिए आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है, then three dot, उसके बाद रीनेम पे क्लिक करना है। रीनेम पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये उसका नाम है pubg mobile V one point one point zero A P K pure dot com. उसके बाद dot X A P K, dot X A P K जो है ये हमारा फाइल का एक्सटेंशन नेम है। जैसे फ़ोटो होता है तो डॉट जे पी जी होता है, कोई एम पी थ्री सॉन्ग होता है तो डॉट एम पी थ्री होता है, कोई वीडियो होता है तो डॉट एम पी फोर होता है। तो वो जो M dot M P four होता है वो उसका एक्सटेंशन नाम होता है। तो इसको चेंज करना है आपको जिप फॉर्मेट में। इसके लिए आपको यहाँ पे ले आना है और यहाँ से एक्स ए पी को काट के डॉट लिखा हुआ है, उसके बाद जेड I P zip कर देना है, then okay, फिर से रीनेम पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारा अब एक जिप फॉर्मेट में तैयार हो गया है। तो यहाँ से हमने pubg mobile का एक्सटेंशन नाम चेंज करके इसको जिप फॉर्मेट में बना दिया है। अब इसे आपको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के लिए मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपका जो डिफ़ॉल्ट फाइल मैनेजर होता है उसी से करें। अगर आप फाइल्स बाय गूगल से करने जाएंगे तो आपका बहुत टाइम लग जाएगा और हो सकता है आपका फ़ोन हैंग भी हो जाए। जो डिफ़ॉल्ट फाइल मैनेजर है मैं उसी से करने वाला हूँ। इसके बाद डाउनलोड फोल्डर, और यहाँ पे आप देख सकते हैं pubg mobile A P K P R dot com zip. चलिए एक्सट्रैक्ट हेयर कर लेते हैं। जब तक ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है तब तक मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि अगर आप pubg mobile Korean version को किसी और वेबसाइट से download करते हैं तो उसमें आपको हो सकता है जिप फॉर्मेट में ही मिल जाए या फिर आपको ए पी के अलग ओ बी बी फाइल अलग download करना होगा। इसलिए मैं यही कहूँगा कि जो मैंने इस video में बताया है उसी साइट से आप download करें ताकि आपको पूरा गाइड मिल सके कि कैसे वर्क करता है। क्योंकि इस video में मैं सारा चीज़ कवर करने वाला हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, बट ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई और वीडियो नहीं देखना होगा। चलिए ये एक्सट्रैक्ट हो गया है और यहाँ पे है हमारा मेन फोल्डर। तो यहाँ पे चार फाइल है, एक है एंड्रॉयड जिसके अंदर हमारा ओ बी बी फाइल है। तो इसमें से मेन दो ही फाइल है, एक है हमारा pubg mobile A P K जिसको हम इंस्टॉल करने वाले हैं और दूसरा है हमारा ओ बी बी फाइल। तो सबसे पहले आपको ओ बी बी फाइल को एंड्रॉयड में मूव करना है। इसके लिए हम एंड्रॉयड में जाएंगे, then O B B, और यहाँ से इस फोल्डर को हमें मूव कर देना है। इंटरनल स्टोरेज, एंड्रॉयड, ओ बी बी, उसके बाद यहाँ पे आपको इसे पेस्ट कर देना है। अब आपको pubg mobile A P K को इंस्टॉल करना है। इसके लिए सिंपली इस पर क्लिक करना है, then install. तो यहाँ से हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है। चलिए हम बैक कर लेते हैं। तो यहाँ तक मैंने बताया कि आप कैसे pubg mobile को download करके इंस्टॉल करेंगे, सारा प्रोसेस बता दिया। अब बात आती है कि क्या हमें इसे वी पी एन से कनेक्ट करके खेलना होगा या फिर विदाउट वी पी एन भी खेल सकते हैं। तो इसके लिए आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो का वेट करना होगा। नेक्स्ट वीडियो मैं कल ही डालने वाला हूँ। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप बिना वी पी एन के pubg mobile Korean version को खेल सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।